हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं Sai Techvision YouTube Hindi channel. मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं 27 इंच मॉनिटर के बारे में विथ आईपीएस पैनल के साथ में। यानी आईपीएस पैनल किसी भी एंगल से आपको क्वालिटी में कोई भी अंतर नहीं होगा। इसलिए आज के रेट में अगर आपको काम करना है, यानी कि अगर आप एक ग्राफिक डिजाइनर हैं, ग्राफिक डिजाइनिंग का काम करते हैं, यानी कोरल ड्रा, Photoshop वगैरह पे काम करते हैं, तो आज के रेट में काम करने के लिए बेहतर जो पैनल है वो आईपीएस पैनल ही है। क्योंकि अदर जो पैनल हैं थोड़ा सा भी आप लेफ्ट राइट होते हैं तो क्वालिटी में डिफरेंसेस आते हैं, तो उससे दूर होने के लिए आपको चाहिए आईपीएस पैनल ही आज के रेट में। तो ये सारे के सारे 27 इंच हैं, लेकिन आईपीएस पैनल के साथ में हैं। तो एक बेस्ट क्वालिटी के, यानी कि बेहतर से बेहतर स्पेसिफिकेशंस के साथ में आज का माहौल देखते हुए कम से कम क्या प्राइसेस हो सकते हैं, कौन-कौन से वो अच्छे मॉडल्स हैं, वो सारे के सारे मॉडल्स मैं सेलेक्ट करके लेकर के आया हूं, जो मैं आपको दिखाने वाला हूं। अगर आपको भी 27 इंच मॉनिटर चाहिए, गेमिंग मॉनिटर ये नहीं है, ये सारे के सारे आपके बिजनेस में यूज होने वाले हैं, आपको काम करने के लिए है, ग्राफिक डिजाइनिंग करते हैं, वीडियो एडिटिंग्स करते हैं, उन सब के लिए बहुत ही बेहतर मॉनिटर हो सकते हैं, तो आप इसको बाय कर सकते हैं। ये वीडियो आपके बहुत ही काम की होने वाली है, प्लीज वीडियो को लाइक कर दें। आपका लाइक हमारे लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन का काम करता है एक से एक कंटेंट लाने के लिए। तो आइए समझते हैं कि वो कौन-कौन से मॉनिटर हो सकते हैं। तो सबसे पहला जो मॉनिटर है वो है डेल का, क्योंकि डेल आप लोगों का बहुत ही पसंदीदा ब्रांड है। डेल का 27 इंच के अंदर ये वाला मॉनिटर हो सकता है, जिसका मॉडल है S two seven two one H N और ये आईपीएस पैनल के साथ में है, एमडी फ्रीसिंक के साथ में फुल एचडी मॉनिटर है, 75 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है इसका, यानी कि इसके अंदर आप एक गेमिंग भी अच्छे लेवल पे कर पाएंगे। जिनका मल्टीपर्पज काम है, गेमिंग से उतना ज्यादा लगाव नहीं है, लेकिन आप कभी-कभार अगर गेम खेलते हैं एक नॉर्मल सेटिंग पर तो आप 75 हर्ट्ज पर गेम खेल सकते हैं, उतना प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। और इसके अंदर जो है ड्यूअल HDMI port आपको मिल जाता है। थ्री साइड आप देखेंगे तो बिल्कुल बेजल लेस है, यानी कि बड़ा ही प्यारा ये मॉनिटर हो सकता है, बहुत ही खूबसूरत आपके टेबल पर रखा हुआ ये मॉनिटर लगेगा, आप इसके साथ बिल्कुल भी जा सकते हैं। प्राइस की अगर हम बात करें तो ये अक्सर 13 से चौदह हजार के आसपास में वेरी कर रहा होता है, इस प्राइस के आसपास मिले तो आप इसको बाय कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट मॉनिटर है वो है बैंक्यू का, जो कि आप लोग बहुत ही बेसब्री से वेट कर रहे होते हैं बैंक्यू। तो बैंक्यू का 27 इंच के अंदर ये वाला मॉनिटर आप बाय कर सकते हैं। एच टू एस बिल्कुल स्लिम है, थ्री साइड से फुल एच डी है, आईपीएस पैनल के साथ में वीजीए पोर्ट, एचडीएमआई पोर्ट और डिस्प्ले पोर्ट सब कुछ इसके अंदर जो है कनेक्टिविटी मिलेगा। ऑडियो इन पोर्ट भी इसके अंदर आपको मिलता है और इनबिल्ट स्पीकर ये आएगा, यानी कि सारे कनेक्टिविटी के साथ में बेहतर परफॉर्मेंस के साथ में 27 इंच का मॉनिटर ये हो सकता है आपके लिए बैंक्यू का, जो कि आई केयर टेक्नोलॉजी के साथ में भी आता है। इसका प्राइस की अगर हम बात करें तो तेरह से चौदह हज़ार के बीच में ये भी वेरी कर रहा होता है। इन दोनों में जो ब्रांड आपको सही लगे वो आप बाय कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट है वो है एसेर का बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत मॉनिटर व्हाइट कलर का। अगर आपको चाहिए तो ये मॉनिटर बाय कर सकते हैं। ये आईपीएस पैनल के साथ अल्ट्रा स्लिम है, बहुत ही पतला मॉनिटर है ये। ये आपके टेबल पर बहुत ही खूबसूरत दिखने वाला है। फ्रेमलेस डिजाइन है इसका, एएमडी फ्रीसिंक के साथ में आएगा, आई केयर फीचर के साथ में आ रहा है। स्टीरियो स्पीकर इसके अंदर भी आपको मिलेगा, एक वीजीए पोर्ट मिल रहा है, एक एचडीएमआई पोर्ट मिल रहा है, एक जो है ऑडियो इनपुट पोर्ट मिल रहा है। तो ये सारे फीचर के साथ में बहुत ही अच्छा, लेकिन ये एलसीडी मॉनिटर है, ये आपको ध्यान देना होगा। ये आपके लिए बहुत ही प्यारा मॉनिटर हो सकता है कहीं ना कहीं। तो जैसे कि लुक वाइज अगर आप देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत मॉनिटर है। तो अगर आपका भी ऐसा काम है, Photoshop, कोरल ड्रा वगैरह चलाना है, वीडियो एडिटिंग्स करना है, तो इन सारे काम के लिए ये आईपीएस पैनल के साथ में बहुत ही प्यारा मॉनिटर हो सकता है। इसके बाद जो नेक्स्ट मॉनिटर है वो है एलजी का, जो कि मॉनिटर के अंदर बहुत अच्छा नाम कमाया हुआ है एलजी ने। मैक्सिमम लोगों के पास आपको एलजी देखने को मिल जाएगा। तो एलजी का ये जो मॉनिटर है वो है 27 इंच के अंदर ही full HD IPS panel monitor है ये। दो इसके अंदर एचडीएमआई मिलता है और एक जो है वीजीए पोर्ट और ऑडियो आउटपुट पोर्ट के साथ में ये सारी फैसिलिटीज आपको मिलती है। 75 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में आपको मिलता है एएमडी फ्रीसिंक के साथ में। तो ये भी बहुत ही अच्छा मॉनिटर आपके लिए हो सकता है। अगर एलजी चाहिए आपको तो एलजी ले सकते हैं। ये भी मॉनिटर जो है थ्री साइड से बिल्कुल बेजललेस है। जितने भी मैं मॉनिटर की लिस्ट लेकर के आया हूं वो सब के सब मॉनिटर इन कामों के लिए एक से एक हैं। जो आपको अच्छा लगे वो आप बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मॉनिटर है वो है लेनोवो का बहुत ही खूबसूरत मॉनिटर। इसके जैसा मॉनिटर आपको दूसरा मॉनिटर नहीं लगेगा, खास करके लुक वाइज। और बाकी की स्पेसिफिकेशंस की अगर हम बात करें, फुल एचडी आईपीएस पैनल के साथ में है और बिल्कुल एज टू एज है ये, यानी कि अगर सही मायने में बॉर्डरलेस की बात करें तो यही मॉनिटर बॉर्डरलेस है, जिसके अंदर बिल्कुल भी आपको बॉर्डर देखने को नहीं मिलेगा। बिल्कुल 100% ये बॉर्डरलेस मॉनिटर है। 75 हर्ट्ज का एंटी ग्लेयर टेक्नोलॉजी के साथ में आएगा। 4 मिली सेकेंड का रिस्पॉन्स टाइम है। वीजीए पोर्ट इसके अंदर आपको मिल जाता है, एचडीएमआई पोर्ट मिल जाता है, एएमडी फ्री सिंक के साथ में आता है, टीयूवी आई कंफर्ट सर्टिफाइड है, यानी आंखों के लिए भी आपको कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। बस इसका प्राइस है, लेकिन ये प्राइस जो है ये डिजर्व करता है। ये 15 से 16 हज़ार के आसपास में वेरी कर रहा होता है। थोड़ा सा गेमिंग के लिए ये इतना अच्छा रिस्पॉन्ड नहीं करेगा, क्योंकि 4 मिली सेकेंड जो है इसका रिस्पॉन्स टाइम है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। ये बाकी काम के लिए बहुत प्यारा है, बहुत अच्छा साबित हो सकता है। ग्राफिक डिजाइनिंग है, Photoshop, कोरल ड्रा वगैरह आपको चलाना है तो आपके लिए बहुत प्यारा मॉनिटर ये हो सकता है। तो दोस्तों ये थे सारे मॉनिटर्स, इसमें से जो आपको सही लगे वो आप बिल्कुल बाय कर सकते हैं अपने हिसाब से।
अगर वीडियो से वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और पहली बार चैनल पर हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, क्योंकि मैं इस Type की बहुत सारी वीडियोस लेकर के आने वाला हूं जो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकती है। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूँ। आपका दिन शुभ हो।